तो कैसे मेरे नर्सिंग और पैरामेडिकल के बच्चे होते चलिए जितने भी छत्तीसगढ़ वाले बच्चे वो खास ध्यान दिए क्योंकि उनके लिए सेपरेट वीडियो बनाया है। बच्चों आपको बता दें कि आपको एक बात बात बताना भूल गए कि जैसे ही अगर इसका, अगर आप लोग जो इसका प्रोस्पेक्टस जो आपको दिया है एडमिशन शेड्यूल, इसका जो अभी जो ये आपको दिया है कि फ़ी वाला, इसको अगर बारीकी अगर ध्यान से देखा जाए, हम आपको बता रहे हैं एडवर्टाइजमेंट जो इसका जो दिया है कि आपका इतना से इतना तक एडमिशन होगा, उसमें एक अपडेट ये भी है, ये तो आपको भी पता है कि आ, ये मतलब जो भी है एक हज़ार फीस है और इनकी पाँच सौ फीस है और एक हज़ार जो रुपये क्या है इनकी आ, जो अगर करेक्शन होते हैं तो एक हज़ार लगेगा। उसके अलावा आपको भी पता है पर तो चलिए बच्चों आपको बता दें कि आपको तो इतना तो पता है ही कि जो इसकी फ़ी है वो एक हज़ार फ़ी है और एस टी की एस सी की पाँच सौ फ़ी है। उसके अलावा एक हज़ार रुपये क्या है, अगर आप इररनेस करते हो तो एक हज़ार फ़ी लग जाएगा एडिट करने में। और ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि है जो है वो दो से लेकर और बीस तक चलेगा। यानी जो आप लोग का अलॉटमेंट लेटर होगा फर्स्ट राउंड का, वो तो आपको भी पता है कि बीस के बाद ही आएगा, यानी बीस के बाद आएगा, यानी बीस फरवरी के बाद आएगा, एक मार्च के पहले पहले तक आपका कहीं आ जाए। तो ये कंप्लीट होने के बाद ही अलॉटमेंट लेटर आता है। ओके बच्चों, अरे अंडरस्टैंड समझ गए? तो ये तो बात हो ही गया, लेकिन अगर जैसे ही नीचे आओ तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है इसमें का, यहाँ पे देखा जाए तो हम कितने बच्चे प्राइवेट में नाम लिखवा लिए हैं और पढ़ रहे हैं पहले से, हम ये बात जानते हैं और हर जगह होता भी है। तो ये बच्चों को हम सावधान करना चाहते हैं कि यहाँ पे सीधे लिखा हुआ है कि सभी निजी नर्सिंग महाविद्यालय के आवंटन भी संचालक चिकित्सा यानी सी जी डी एम ई के द्वारा ही होगा। अतः आप लोग प्रवेश संबंधी कार्रवाई हो तो किसी भी व्यक्ति या धोखाधड़ी के धोखा में ना फंसे, जो कह दिया वो डायरेक्ट एडमिशन ले लेंगे। सबका एडमिशन आपका काउंसलिंग के माध्यम से होगा, जिसका मेरिट के हिसाब से होगा। तो ये बात बहुत बारीकी से आपको ध्यान रखना है कि जो बच्चे जो बच्चे पहले से आपका पेड कर चुके हैं, जो बच्चे पढ़ रहे हैं, वे बच्चों के लिए थोड़ा ये बैड न्यूज़ है और उनके लिए एक अच्छी भी है, क्योंकि धोखाधड़ी में मैं नहीं फंसे। अगर कहीं अपना एडमिशन कराया है या कोई पैसा लेकर कॉलेज वाला शुरू कर दिया है तो आपका इलीगल नहीं है, वो इलीगल है। और जितना भी सभी प्राइवेट जितने भी नर्सिंग कॉलेज हो गए वो सब का इसी के द्वारा, इसी काउंसलिंग के द्वारा आपका स्टार्टिंग उसकी पार्टिसिपेट की जाएगी। तो इसलिए बच्चों आप लोग धोखाधड़ी में नहीं आइए और सारे बच्चे इसी के इसी के सी जी डी एम ई के थ्रू ही, सी जी डी एम ई के थ्रू ही अपना क्या करें, आ, जो काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करें, नहीं तो आगे जो भी होगी इनकी जो करे। लेकिन यहाँ तक इन्होंने साफ नोटिस कर दिया है कि सभी बच्चे, सभी नर्सिंग महाविद्यालय से आवंटन भी जितने भी सभी प्राइवेट कॉलेज के हो गए, संचालन चिकित्सा द्वारा सी जी डी एम ई के द्वारा ही किया जाएगा। इसलिए अगर आप लोग प्रवेश संबंधी कोई भी अगर प्राइवेट में कहीं लिखवा लिए है नाम तो उसमें नहीं फंसे, वो इलीगल माना जाएगा, उसको रिजेक्ट कर दिया जाएगा और सी जी डी एम ई के द्वारा ही सभी बच्चे का एडमिशन होगा। तो ये सब भी आपको ये बहुत इंपॉर्टेंट था, ये बताना बहुत ज़रूरी था। इसलिए जो बच्चे अब क्या है, अब अपना काउंसलिंग के हिसाब से, अपने मेरिट के हिसाब से भरे और अपना एडमिशन लेते। ओके बाय बच्चों, सी यू, मिलते हैं। और जैसे ही इसकी अलॉटमेंट लेटर आएगी आपको सबसे पहले बता देंगे, तो चैनल से जुड़े रहिए और कोई भी दिक्कत हो तो कमेंट में बताइए। ओके बाय बच्चों।